Hello friends, welcome to hemanshi's world. मैं बहुत टाइम से ट्राई कर रही थी कि liquid dough पराठे की एक अलग तरीके की रेसिपी आपके लिए लेके आए जो कि बहुत ही इजी हो। तो चलिए आज हम liquid dough paratha बनाना देखते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, liquid dough paratha बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप के करीब गेहूँ का आटा ले लिया है। यहाँ पे मैं होल व्हीट गेहूँ के आटे का यूज़ कर रही हूँ, ये हेल्दी भी होता है। साथ में मैंने देखिए यहाँ पे प्याज लिए हैं क्योंकि आज हम प्याज का पराठा बना रहे हैं। प्याज मैंने बिल्कुल ही अच्छे तरीके से बारीक चॉप किए हैं और इसको मैंने चॉपर में चॉप किया है ताकि ये जो है पराठा फूलने में बाद में दिक्कत ना हो। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची ली है, दो हरी मिर्ची ली है और एक प्याज बड़े साइज़ का बारीक काट के डाला है। और यहाँ पे अदरक भी ली है थोड़ी सी, इसको भी मैंने चॉप कर लिया था। थोड़ा सा हम हरा धनिया भी यूज़ कर रहे हैं। तो ये जो है बेसिक प्याज के पराठे वाले ही चीज़ें हैं, लेकिन हमने इसके अंदर बस इसको बारीक काटा है। मसालों में मैं फ्रेंड्स इसके अंदर एक चम्मच के करीब डाल रही हूँ लाल मिर्च, वन फोर्थ चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर हल्दी डाली है, थोड़ा सा कलर अच्छा देने के लिए, और थोड़ा सा नमक डाल देंगे हम स्वाद अनुसार, और थोड़ा सा ज़ीरा दिया है, वन फोर्थ चम्मच से भी थोड़ा सा कम मैंने ज़ीरा डाला है टेस्ट के लिए। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने पानी लिया है, तो एक ग्लास के करीब पानी लिया है और ये पूरा एक ग्लास पानी इसके अंदर डल जाएगा, क्योंकि ये liquid dough paratha है तो इसके अंदर जो है पानी थोड़ा ज़्यादा ही डलता है। पर एक बार में हम सारा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना, मैं अभी आपको दिखाऊंगी, थोड़ी सी फ्लोई कंसिस्टेंसी, जैसे केक बैटर होता है ना, ऐसी इसकी कंसिस्टेंसी होगी। liquid dough paratha बनाना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ये अभी ट्रेंड चला है तो काफ़ी लोगों को ये पसंद आया है। वैसे अगर ओरिजिनली देखा जाए तो मुझे ये पराठे इतने पसंद नहीं हैं, क्योंकि फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और दूसरी बात ये है कि पराठे बहुत ज़्यादा जो है कुरकुरे नहीं होते हैं। जैसे हमको जो है बेसिक बेले हुए पराठे खाने की आदत होती है ना, वैसे नहीं होते हैं, थोड़े सॉफ्ट होते हैं। मुझे ज़्यादा सॉफ्ट पराठे खाने की पर्सनली इतनी पसंद नहीं है, पता नहीं क्यों। क्रंची कुरकुरे पराठे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने मिक्स किया है, थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डाला है इसके अंदर, और इसको अब हम 10 मिनट तक कम से कम ढक के रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। रेस्ट करना इसके लिए, इस डो के लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो है 10 मिनट हो गए हैं और ये हमारा जो देखिए मिक्स है ये तैयार हो गया है। ये देखिए इस तरीके से ये लिक्विड होना चाहिए, इसका जो कंसिस्टेंसी है आप देख लीजिए अच्छे तरीके से। तो चलिए अब इनको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक नॉनस्टिक तवा ले लिया है, आप चाहें तो लोहे के तवे पे भी बना सकते हैं, पर उसमें जो है बीच की तरफ ढलान होती है, तो ये जो है हमारा नॉनस्टिक तवा है ये फ्लैट होता है, इसमें ज़्यादा अच्छा बनता है। फ्लैट चीज़ों में ही आप ये जो है liquid dough paratha बना सकते हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो एक से सवा करछी के करीब मैं ये जो है बैटर इस पर डाल दूँगी और ज़्यादा पतला नहीं हम फैलाएंगे, मोटा ही रखेंगे इसको। और इसके बाद इसको जो है हम थोड़ा सा ड्राई आउट होने का इंतज़ार करेंगे। देखिए ड्राई हो गया है और ये जो एक तरफ से अच्छे से ड्राई हो जाए उसके बाद ही पलटिएगा।
आँच को बिल्कुल धीमा रखना है, इस बात का स्पेशली ध्यान रखिएगा। एक तरफ फ्रेंड्स अच्छे तरीके से देखिए आपके जो है ब्राउन स्पॉट्स आ जाएं, उसके बाद जो आप है इसको स्पैचुला की मदद से हल्का हल्का प्रेस करेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेशर लगा के आपको प्रेस नहीं करना है, हल्का हल्का सा प्रेस करना है। इसके अंदर फ्रेंड्स डो के अंदर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है, तो इसी से जो ये है इसके अंदर स्टीम डेवलप होती है और स्टीम डेवलप होने से इसके अंदर एयर पॉकेट्स बन जाते हैं, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, और फिर ये फूलने लगता है। बस यही इसका जो है मेथड है, ये साइंटिफिक मेथड है इसमें। इसी तरीके से ये फूल जाता है। काफ़ी सारे लोगों को डाउट होता है कि liquid dough paratha फूलेगा कि नहीं फूलेगा, तो मैं आपको बता दूं ज़रूर फूलता है, डेफिनेटली फूलता है, लेकिन बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। एक बात तो ये कि इसको बिल्कुल धीमी आंच पे आप बनाइए। दूसरी बात ये कि आप इसको हल्के हाथ से प्रेशर दीजिए। अगर आपने ज़्यादा ज़ोर से इसको दबा दिया तो इसका जो एयर पॉकेट है वो खुल जाएगा, इसमें छेद हो जाएगा, फिर ये फूलेगा नहीं। और टेस्टी बनते हैं कि नहीं, डेफिनेटली टेस्टी बनते हैं। थोड़े से सॉफ्ट होते हैं, नॉर्मल पराठों से थोड़े से सॉफ्ट होते हैं। काफ़ी लंबे टाइम तक ये सॉफ्ट रहते हैं। तो अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं सफ़र पे तो इस तरीके के पराठे बना के लेके जा सकते हैं, ये काफ़ी सॉफ्ट रहते हैं। तो ये देखिए, ये मैं थोड़ा थोड़ा सा जो है इस पर प्रेशर डालती जा रही हूँ और उलट पुलट के मैंने इसको सेका है। मैंने हल्का सा इस पर ऑयल भी लगा दिया था, तो इससे ज़्यादा अच्छे तरीके से इस पर जो कलर है वो आएगा। और ये देखिए हमारा जो पराठा है ये देखिए फूल गया है। तो इसको फुलाना कोई मुश्किल बात नहीं है, बहुत ही आसानी से ये फूल जाता है। ये देखिए पूरा फूल गया है अच्छे तरीके से, जैसे हमारा नॉर्मल बेलावा पराठा फूलता है ना, सेम उस तरीके से फूल गया है। बस थोड़ा सा टाइम इसमें ज़्यादा लगता है। और ये देखिए ये काफ़ी लंबे टाइम तक सॉफ्ट रहता है। तो जिन लोगों को सॉफ्ट पराठे खाने का शौक़ है वो ये पराठे बना के ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, ज़रूर टेस्टी लगेगा। और इसके अंदर हमने मसाले भी बहुत अच्छे डाले हैं। इसको आप गर्मा गर्म घी लगा के दही के साथ सर्व कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये टेस्टी सी रेसिपी liquid dough पराठे की ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए मैं आपको इसको जो है खोल के दिखाती हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट ये बना है। और ये देखिए इसकी जो एयर पॉकेट है मैं आपको खोल के दिखाती हूँ, बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही अच्छे तरीके से अंदर तक ठंडा होने के बाद भी काफ़ी लंबे टाइम तक सॉफ्ट रहता है। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को।
तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.